Hello guys, welcome back to education IQ. I hope आप सब अच्छे होंगे। तो आज का जो हमारा the Hindu editorial article है वो है valour and prestige the world of special operations. तो इस हेडिंग का मतलब क्या है पहले हम लोग ये समझ लेते हैं। वेलर का मतलब होता है, आप एक नोटबुक लेके बैठ सकते हो, मैं आपको पहले बता देता हूँ, कोई भी डिफ़िकल्ट वर्ड आएगा, कोई भी इंपॉर्टेंट टर्म आएगी, उसको आप लोग साथ साथ में नोट कर सकते हो अगर आपको नोट करना है। तो इस हेडिंग का मतलब पहले मैं आपको समझाता हूँ, वेलर एंड प्रेस्टीज। अब ये वेलर का मीनिंग क्या होता है ये भी आप लोग लिख सकते हो। वेलर का मीनिंग होता है वीरता, मतलब क्या बोलते हैं उसको, शूरवीरता, मतलब बहुत ज़्यादा जो है वो साहसी होना, बहुत ज़्यादा बहादुर होना। और प्रेस्टीज का मतलब होता है हमारा प्राइड, हमारा गर्व। उसके बाद क्या है, the world of special operations. तो जो स्पेशल ऑपरेशंस होते हैं उनकी दुनिया, ये इस हेडिंग का मतलब है। अब इसके अंदर में क्या लिखा हुआ है, एक एक लाइन को मैं आपको हिंदी में पढ़ाऊंगा। कोई भी डिफिकल्ट वर्ड मीनिंग आएगा, कोई भी इंपॉर्टेंट टर्म आएगी, उसको मैं आपको साथ साथ में नोट करवाता चलूँगा। पूरे यूट्यूब पे ऐसा सेशन आपको कहीं पे भी नहीं मिलेगा, इसकी गारंटी मैं लेता हूँ, जहाँ पे आपको एक एक लाइन को हिंदी में एक्सप्लेन किया हो। और ये जो आर्टिकल है ना, आपको कोई भी एग्ज़ाम देना है उसमें अगर आपको आंसर राइटिंग लिखना है या फिर आपके खुद के नॉलेज के लिए, ये सेशन बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज का the Hindu editorial article जो मैं पढ़ाऊँगा आपको अपनी। तो क्या लिखा हुआ है, The evacuation of 121 Indians from Wadi Sedna north of Khartoum in Sudan in the mid of in the dead of night using an Indian Air Force 130J Super Hercules has been lauded all around. Lauded का मतलब होता है प्रशंसा करना, मतलब तारीफ करना। और डेड ऑफ नाइट का मीनिंग होता है मिड ऑफ नाइट, मतलब आधी रात में। और इवैक्यूएशन का मतलब होता है दूसरी कंट्री से कुछ लोगों को जो हमारे देश के हैं उनको वापस अपनी कंट्री में लाना, मतलब उनको इवैक्यूएट करके सुरक्षित जो है वो वापस अपने देश में लाना। तो जो अभी रिसेंटली इवैक्यूएशन किया 121 इंडियंस का, कहाँ से लेके आए उनको, जो वादी सेदना है ना, north of Khartoum in Sudan, Sudan जो कंट्री है सूडान, वहाँ से जो है 121 जो इंडियंस था उनका इवैक्यूएशन किया in the dead of night, मतलब मिड ऑफ नाइट, आधी रात में। और इस किसके द्वारा किया गया, एयरफोर्स के द्वारा 130 जे सुपर हरक्यूलिस को यूज़ करके has been lauded all around. और ये जो कार्य किया है ना, इसकी प्रशंसा हो रही है हर जगह पे, ठीक है। उसके बाद क्या है, the I A F press release is an understatement of the stupendous task done on the night of April 27-28, but a subtle शाबाश टू द पर्सनल इन्वॉल्व। तो आई ए एफ जो हमारा इंडियन एयरफोर्स है, उन्होंने जो एक प्रेस रिलीज किया है ना, वो एक अंडरस्टेटमेंट है। किसकी, spontaneous task done on the April 27-20, मतलब ये जो टास्क किया है ना उनको इवैक्यूएट करने का, 121 इंडियंस को वापस हमारी कंट्री में सुरक्षित लाने का, उसकी जो प्रेस रिलीज़ की ना इंडियन एयरफोर्स ने, वो उन्होंने एक अंडर स्टेटमेंट दी किसकी? स्पोंटेनियस टास्क की। अब ये स्पोंडे स्पोंटेनियस टास्क का मतलब क्या होता है? स्टूपेंडियस का मतलब होता है मतलब एक बहुत ही इंप्रेसिव काम करना, बहुत ही अच्छा काम करना। तो उसको जो है ना एयरफोर्स ने ज़्यादा बड़ा चढ़ा के नहीं दिया, उसको एकदम अंडरस्टेटमेंट दिया, मतलब ज़्यादा उसके ऊपर मतलब कि, किसी अंडरस्टेटमेंट का मतलब होता है किसी चीज़ को दबाने की कोशिश करनी। तो एयरफोर्स ने जो ये स्पोंटेनियस टास्क था, मतलब बहुत इंप्रेसिव जो काम किया था एयरफोर्स ने, इसको ज़्यादा बड़ा चढ़ा के नहीं दिखाया, इसको एक अंडरस्टेटमेंट की तरह दिखाया, ठीक है। उसके बाद क्या है, बट ए सबटल शाबाश टू द पर्सनल इन्वॉल्व। सबटल का मतलब होता है मतलब एक नॉर्मल सी जो है उसको क्या करना, मतलब जो ज़्यादा ज़्यादा किसी को स्ट्रॉन्ग मतलब किसी को नहीं करना, मतलब ढीला डाला काम करना, उसको बोलते हैं सबटल। तो एक मतलब सबटल शाबाश थी, एक नॉर्मल जो थी वो शाबाशी दी, मतलब आपने अच्छा काम किया। जो, जो भी पर्सनल जो थे मतलब एयरफोर्स के इसमें इन्वॉल्व थे, उनको एक सबटल सी शाबाशी दी, मतलब हल्की फुल्की शाबाशी दी, ज़्यादा शाबाशी, शाबाशी जो थी वो नहीं दी। उसके बाद क्या है, and let us not forget the steady they flew. लेकिन हमें ये भूलना नहीं चाहिए कि किस तरह से हमारा जो एयरफोर्स का जो जहाज़ था वो स्टेडी स्टीड दे फ्लो, मतलब स्टीड का मतलब होता है मतलब कितनी फास्ट तरीके से उसने मूव किया, कितनी फास्ट तरीके से वो मूव हुआ, उड़ा। The C one thirty J and the foresight of the I A F and national leadership in the beginning of the century, which considering the growth, stature and responsibilities of the nation had planned the purchase of this aircraft and outstanding capability enabler. लेकिन हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि किस तरह से ये जहाज़ जो है वो फ्लू करता है, और हमें जो फॉरसाइट है ना, फॉरसाइट का मतलब क्या होता है ना, आने वाली जो प्रॉब्लम्स हैं उनको पहले से ही प्रिडिक्ट करना, ठीक है। और क्या करना, मतलब ये एक्सपेक्ट करना कि फ्यूचर में क्या होने वाला है और उसी हिसाब से अपने आप को प्लान करना, मतलब चीज़ों को प्लान करना। तो हमें ना तो हमें किस तरह से ये जहाज़ जो है वो फ्लू करता है, कितनी तेज़ी से भागता है, हमें उसे भी नहीं भूलना चाहिए। और जो फॉरसाइट है ना आईएएफ की, मतलब चीज़ों को प्लान करना, उसको भी नहीं भूलना चाहिए। और हमारी जो नेशनल लीडरशिप है in the beginning of the century which considering the growing stature and responsibilities of the nation, जिसने हमारी जो नेशनल लीडरशिप है, जिसने हमारी जो ग्रोइंग स्टैचुअर है, स्टैचुअर का मतलब क्या होता है, हमारा मतलब जो ढांचा है, ठीक है, और हमारी जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं उसको कंसीडर किया। Had plan the purchase of this craft, और प्लान किया कि हमें जो है वो इस एयरक्राफ्ट की ज़रूरत पड़ेगी। Had plan the purchase of this craft and outstanding capability enabler, जिसकी जो कैपेबिलिटी है वो बहुत ज़्यादा है। तो हमें जो है ना इन चीज़ों को नहीं भूलना चाहिए कि जो नेशनल लीडरशिप है उसने भी अच्छा काम किया है, और जो हमारे जो आईएएफ के जो पर्सनल हैं उन्होंने भी अच्छी ज़्यादा से चीज़ों को जो है वो फॉरसाइट किया है, प्रेडिक्ट किया है और अच्छे से प्लान किया है।
One also needs to acknowledge the acquisition of the other aircraft for the IAF, the C-17 Globemaster heavy lift aircraft. और क्या है, one also needs to acknowledge, और हमें और भी चीज़ों को एक्नॉलेज करना चाहिए, मतलब उनको देखना चाहिए, उनकी तारीफ़ करनी चाहिए, जैसे कि the acquisition of other aircraft. जैसे कि एक्विजिशन का मतलब होता है अर्न करना, जैसे हमने एक और एयरक्राफ्ट को अर्न किया है, उसका नाम है C seventeen Globemaster heavy lift aircraft. तो ये भी जो एयरक्राफ्ट है ना वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है इंडिया के लिए, तो इनको भी हमें जो है ना वो याद रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसके बाद क्या है, The Wadi Seidna mission will soon be forgotten and it is only right that the reader is able to have some idea of how special operations capability has progressed and what would be kept in mind as it developed further. तो आगे ऑथर का क्या कहना है कि ये जो हमारा मिशन था ना सूडान का, जहाँ से 121 इंडियंस को इवैक्यूएट किया होगा, किया गया, ये सून जो है ना मतलब विल बी सून फॉरगेटन, मतलब थोड़ी देर के बाद लोग इसको भूल जाएँगे। And it is only right that the reader is able to have some idea of how special capability have progress. और अभी ये सही टाइम है कि जो रीडर है, मतलब ये जो आर्टिकल पढ़ रहे हैं रीडर, उनको कुछ आइडिया होना चाहिए कि कैसे ये जो स्पेशल ऑपरेशंस है ना उनको प्रोग्रेस्ड किया जाता है, and what should be kept in mind as it developed further. और हमें आगे क्या दिमाग में रखना चाहिए जब हम इसको फर्दर डेवलप्ड करेंगे, मतलब और डेवलप्ड करेंगे तो हमारे माइंड में क्या चीज़ें होनी चाहिए, ये हमें आइडिया होना चाहिए। ये किसका कहना है, ऑथर का। अब हम लोग कांदार जो हाईजैकिंग हुआ था सबने सुना होगा, उसके बारे में थोड़ा सा पढ़ेंगे कि उसका इम्पैक्ट जो था वो क्या पड़ा था। अगर आपने नहीं भी सुना है तब भी आपको जो है वो कांदार हाईजैकिंग के बारे में पता चल जाएगा। During the Kandahar incident of December 24 1999, तो ये इंसिडेंट कब हुआ था, दिसंबर 24 1999, when an Indian Airlines flight IC 814 was hijacked while on a flight from Kathmandu to Nepal. जब हमारी जो ये फ्लाइट थी आई सी एट वन फोर, इसको हाईजैक्ट कर दिया गया था। ये कहाँ से आ रही थी, काठमांडू जो नेपाल में है वहाँ से न्यू दिल्ली आ रही थी। It ended on December 31 1999, और ये ख़त्म कब हुआ था हमारा mission, 31 December 1999। I happen to be with my with air chief marshal A Y Tipnis on December 24 in Israel when the chief's mobile phone rang. The vice chief was online with news that IC 814 had been hijacked. तो ऑथर जिन्होंने ये आर्टिकल लिखा हुआ है ना, मैं आपको ब-, मतलब ये जो आर्टिकल जो जिन्होंने लिखा हुआ है वो क्या बोलते हैं कि ये ऐसा कब हुआ था, मतलब जो कांदार हाईजैकिंग थी वो कब हुआ था। जब भी ये हुआ था मैं अपने चीफ एयर मार्शल के साथ था, उनका नाम था ए वाई टिपनीस, और ये दिसंबर 24 की बात है, हम लोग इजराइल में थे।
जब हमें क्या हुआ, when the chief's mobile phone rang, मतलब चीफ को फ़ोन आया जो मेरे साथ था, किसका फ़ोन था, दी वाइस, जो वाइस चीफ है उनका फ़ोन था, और उन्होंने हमें न्यूज़ दी कि ये जो आई सी एट वन फोर है, जो फ्लाइट काठमांडू से नेपाल आ रही है, उसको हाईजैक कर दिया गया है and had landed in at Amritsar, और उसको लैंड कहाँ करवाया गया है, अमृतसर में, ए सिविल एयरफील्ड। उसके बाद क्या है, we all know how standard operating procedure did not work thereafter and the plane eventually landed at Kandahar in Afghanistan. और हमें पता है कि उस टाइम पे जो हमारे स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स है ना, जो मतलब काम करने का तरीका होता है कि किस किस तरह से हमें जो है वो काम करना है, वो उस टाइम पे काम नहीं किए थे। और ये जो प्लान था वो कहाँ पे, जो कांधार है ना अफगानिस्तान में, वहाँ पे लैंड करवाया गया था, leading to the release of dreaded terrorist. और क्या हुआ था, हमें जो टेररिस्ट थे उनको रिलीज़ करना पड़ा था, सबको याद होगा, सबने ये पढ़ा होगा। Could India have done a rescue like the famous Israel rescue at Entebbe, Uganda in July 1976? आगे आथर का कहना है कि क्या इंडिया भी उसी तरह से रेस्क्यू कर सकती थी जैसे इसराइल ने किया था एंटेबी उगांडा में 1976 में। Here Israeli commandos flew all away to the Uganda and stormed a hijacked Air France jet in trying circumstances. और इस, इस यहाँ पे क्या हुआ था 1976 में, इजराइल के जो कमांडोज थे ना वो उगांडा में चले गए थे जहाँ पे हाईजैकिंग हुई थी, and stormed a hijacked Air France jet in trying circumstances. Trying circumstances होती है मतलब डिफिकल्ट सिचुएशन। तो उन्होंने क्या किया था, स्टॉर्म्ड किया था, रोका था जो हाईजैक था काफ़ी डिफिकल्ट सिचुएशन में, मतलब ट्राइंग सर्कमस्टेंसेस में। और जो कमांडोज थे इसराइल के वो सीधे कहाँ चले गए थे, उगांडा में, जहाँ पे हाईजैकिंग हुआ था। This the will is sure to have been there but for two big impediments. Impediments मतलब क्या होते हैं, ऑब्स्टेकल्स, मतलब रुकावट। हमारी जो मर्जी थी ना, विल का मतलब होता है मर्जी, हमारी भी मर्जी बिल्कुल ऐसी ही थी जैसे इसराइल ने किया था, लेकिन हमारे साथ जो थी ना वो दो बड़ी बड़ी रुकावटें थी, दो ऑब्स्टेकल थी। ऑब्स्टेकल्स मतलब इम्पेडिमेंट्स, इम्पेडिमेंट्स का मतलब होता है रुकावटें। क्या थी, the presence of Pakistan whose territory could not have been overflown and no I F craft that could carry out a very risky mission avoiding Pakistan airspace. पहली रुकावट ये थी कि जो प्रेजेंस है ना पाकिस्तान की, whose territory could not have been overflown and no I F aircraft that could carry out a very risky mission avoiding Pakistan. मतलब अगर हमें वहाँ से, अगर हमें मिशन करना था जैसे इसराइल ने किया था, अगर हमें भी डायरेक्ट जो है वो कांधार जाना था तो हमें जो है वो पाकिस्तान की टेरिटरीज के ऊपर से गुजरना पड़ता, उसके बिना ऐसा काम नहीं होता। तो ये काफ़ी जो है ना वो रिस्की हो जाता हमारे लिए, ठीक है। Entering Afghanistan from south and returning without refuelling, तो ये काफ़ी रिस्की मिशन हो जाता और हम लोग जो है ना पाकिस्तान की जो टेरिटरी थी उसको अवॉइड नहीं कर सकते। अगर हमें अफगानिस्तान में जाना है तो हमें उसी तरीके से जाना पड़ेगा।
अगर हम लोग अफगानिस्तान में साउथ से जाएँगे ना एंड रिटर्निंग विदाउट रिफ्यूलिंग, तो हमारे लिए ये बहुत मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। मतलब बिना रिफ्यूलिंग के हम लोग वहाँ से वापस जो है वो नहीं आ सकते, हमें जो है वो फ्यूल की ज़रूरत पड़ेगी, काफ़ी लंबा रास्ता हो जाएगा, ठीक है। तो प्रॉब्लम हमारे लिए ये थी कि हमें अगर ये मिशन करना था जैसे इसराइल ने किया था, तो हमें पाकिस्तान के ऊपर से ओवरफ्लोन करना पड़ता, जो कि हमारे लिए काफ़ी डिफिकल्ट हो जाता, ठीक है। उसके बाद क्या है, क्योंकि पाकिस्तान के ही टेररिस्ट थे वो सबको पता है। दी अफगानिस्तान रेस्क्यू मिशंस, अब हम लोग जो अफगानिस्तान के जो रेस्क्यू मिशंस हैं उनके बारे में बात करेंगे। Enter the C-130J in the IAF's inventory and we now have this capability if the political leadership decides to intervene in such a critical situation where national interest and reputation are at stake. अभी हमारे पास जो है ना, जैसे ही हमारे पास 130J आया ना IAF इन्वेंट्री में, मतलब इंडियन एयर फोर्स में, हमारे पास अभी कैपेबिलिटी है। अगर हमारी जो पॉलिटिकल लीडरशिप है अगर वो डिसाइड करती है कि हम लोग जो है वो इंटरवीन करेंगे, इंटरवीन का मतलब होता है हस्तक्षेप करना, इन सच ए क्रिटिकल सिचुएशन, अगर कोई भी ऐसी क्रिटिकल सिचुएशन आती है, डिफिकल्ट सिचुएशन आती है जहाँ पे where national interest and reputation are at stake, stake का मतलब होता है दाव पे लगना, जहाँ पे हमारे नेशनल इंटरेस्ट, हमारे जो देश के फ़ायदे हैं और जो रेपुटेशन है वो दाव पे लगी होगी, तो हमारे पास जो है ना फुल कैपेबिलिटी है। बिफोर द सूडान रेस्क्यू, मतलब हमने जो सूडान से जो रेस्क्यू किया, लोगों को बचाया, there have been two other such missions that are known in the open domain. इससे पहले भी दो मिशन जो है हमने सही तरीके से किए हैं जो कि ओपन डोमेन में है, मतलब सबके सामने है। The first was the evacuation of Indian embassy personnel from Herat. पहला जो मिशन था वो हमने इवैक्यूएट किया था इंडियन एम्बेसी के जो पर्सनल हैं, कहाँ से, हेरत से, इन अफगानिस्तान इन अप्रैल 2020। ये कब की बात है, अप्रैल 2020 की। The aircraft flew from India and had its engines running even after landing. तो ये जो, म, एयरक्राफ्ट था वो इंडिया से मतलब उड़ा और इसका जो इंजन था वो वर्क कर रहा था लैंडिंग के बाद भी। The I F's guard commando stood guard, जो आई एफ के जो गार्ड कमांडोज थे वो गार्ड की तरह उन्होंने प्रोटेक्ट किया। एंड उसके बाद क्या है, while the diplomatic staff enplaned, और जो डिप्लोमेटिक जो एम्बेसी के जो लोग थे उन्होंने क्या किया, वो प्लेन में चढ़े और जो आई एफ के जो पर्सनल थे वो उनको कॉर्डन कर रहे थे, उनके मतलब साइड में खड़े थे, एज अ गार्ड खड़े थे। The second mission on August twenty twenty one was an equally high risk from one from Kabul. जो दूसरे मिशन की हम लोग बात कर रहे हैं वो काफ़ी हाई रिस्क मिशन था और ये काबुल से था जो अफगानिस्तान में है। One had evacuation videos by the United States and the fiasco that unfolded going viral. तो इसके कुछ वीडियोस भी हैं जो किसके पास हैं, यूएस के पास हैं, यूनाइटेड स्टेट्स के पास थे हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा जो है वो वायरल हुए थे, मतलब लोगों के बीच में जो थे काफ़ी ज़्यादा जो है इनकी चर्चा हुई थी और ये ओपनली जो थे वो क्या हुए थे, वायरल हुए थे। वायरल का मतलब होता है लोगों को पूरा पता चल गया था इसके बारे में, सोशल मीडिया पे हर जगह पे, तो काफ़ी जो है इसकी जो है वो मतलब प्रशंसा हुई थी।
The air space was uncontrolled and the ground situation chaotic for want for of a better word. जो एयर स्पेस था ना वो एकदम अनकंट्रोल्ड था, उस पर कोई कंट्रोल नहीं था, और जो ग्राउंड सिचुएशन थी ना वो काफ़ी क्योटिक थी। क्योटिक का मतलब होता है काफ़ी खतरनाक सी, for a वेंटर for a want of a better word, मतलब उनको जो है वो अच्छे जो है वो वर्ड सुनने थे, अच्छे शब्द सुनने थे। तो ग्राउंड सिचुएशन जो है वो काफ़ी खतरनाक थी, लोग जो थे वो काफ़ी भड़के हुए थे। There were a large number of aircraft in the air and the pilots had to avoid them and use night vision goggles while landing. तो काफ़ी ज़्यादा उस टाइम पे एयरक्राफ्ट जो थे वो, आपको पता है अफगानिस्तान में कैसी सिचुएशन हो गई थी, काफ़ी डिफ़िकल्ट सिचुएशन हो गई थी जब तालिबान ने वहाँ पे रूल किया। तो काफ़ी ज़्यादा जो थे वो जो एयरक्राफ्ट थे वो हवा में उड़ रहे थे और पायलट्स को जो था उनको अवॉइड करना था, उनको इग्नोर करना था और नाइट विजन गूगल्स का यूज़ करना था while landing. The only call they received from the ground controller was the line land at your own risk. तो ग्राउंड से सिर्फ एक ही आवाज़ आ रही थी, जो कंट्रोलर थे, ठीक है, वो क्या बोल रहे थे, land at your own risk, मतलब अपने रिस्क के ऊपर ही आप लोग जो है वो लैंड करना, हम आपकी कोई गारंटी जो है वो नहीं ले सकते। उसके बाद क्या है, while the crew on this missions were awarded for their professionalism and gallantry, what needs to be appreciated too is the air crew selection and their special training. मतलब ये जो क्रू था ना इस मिशन पे, जो टीम थी, उनको काफ़ी अवार्ड्स मिले उनके प्रोफेशनलिज्म के लिए, उनके काम के लिए। लेकिन हमें इस चीज़ को भी अप्रिशिएट करना होगा कि जो एयर क्रू की जो सिलेक्शन हुई थी वो काफ़ी अच्छी हुई थी और उनकी जो ट्रेनिंग थी ना वो भी काफ़ी बढ़िया से हुई थी। इस चीज़ को भी हमें अप्रिशिएट करना होगा। In case of Sudan rescue the crew faced many problems too. लेकिन ये जो सूडान का भी, साउथ सुडान से जो रेस्क्यू किया ना, हमें लोगों को बचा के लाए हैं हम लोग इक्कीस, एक सौ इक्कीस लोगों को, उसमें काफ़ी हमें प्रॉब्लम्स भी फेस करनी पड़ी, ठीक है। Intelligence was poor and the runway was rough with no landing aids. जो इंटेलिजेंस थी वो काफ़ी ख़राब थी और जो रनवे था ना, मतलब जहाँ पे हमने लैंड किया वो काफ़ी रफ था और हमें कोई लैंडिंग एड्स भी नहीं मिली, मतलब कोई हेल्प भी नहीं मिली। And they had was top class onboard aircraft instrumentation such as synthetic runway generation on the head-up display, electro-optical night vision capability, night vision goggles, of course great confidence in their ability to pull it off. हमारे पास काफ़ी अच्छे अच्छे डिवाइसेस थे, अच्छा डिस्प्लेस था, नाइट प्ले कैपेबिलिटी थी, नाइट विजन गॉगल्स थे और हमारे पास ग्रेट कॉन्फिडेंस, हमारे पास कॉन्फिडेंस भी काफ़ी ज़्यादा था हमारी एबिलिटी पे टू पुल इट ऑफ, कि हम लोग ये जो काम है उसको कर लेंगे। उसके बाद क्या है, the essence of special ops. अब ये ओप्स का मतलब क्या होता है, जो सर्जिकल ऑपरेशंस होते हैं ना, इनकी असेंस मतलब इसका जो समरी है, इसके जो सार है, उसके बारे में हम लोग जो है वो बात करेंगे। एसेंस, एसेंस का मतलब होता है किसी चीज़ का सार, summary. Special operations are much more than stick and throttle operation. Stick, ये जो स्टिक और थ्रॉटल है ना, स्टिक और थ्रॉटल का ये जो हमारा जो फ्लाइट होती है, जो एरोप्लेन होता है ना, उसी की ये जो है वो पार्ट्स होते हैं, ठीक है। उन्हीं को बोलते हैं हम लोग, मतलब जो जिस फ्लाइट में हम लोग जाते हैं ना उसी के ये पार्ट्स होते हैं, उसको बोलते हैं स्टिक एंड थ्रॉटल। तो ये जो स्पेशल ऑपरेशन होते हैं ना, सिर्फ ये स्टिक एंड थ्रॉटल ऑपरेशंस नहीं होते हैं। Night vision goggles and dark nights, इन्हें हम नाइट विजन गूगल्स भी नहीं बोलते हैं और डार्क नाइट्स भी जो है वो नहीं बोल सकते हैं। ये काफ़ी ज़्यादा है इन सब चीज़ों से। सिर्फ ये नाइट विजन गूगल्स नहीं बोल सकते हम इनको, गॉगल नहीं बोल सकते सॉरी, और ना ही हम इनको डार्क नाइट बोल सकते, ऑपरेशंस बोल सकते हैं, और ना ही ना ही हम इन्हें स्टिक एंड थ्रॉटल ऑपरेशन बोल सकते हैं। और भी काफ़ी सारी चीज़ें इनमें इन्वॉल्व होती हैं। Every member of such a mission bears on his shoulder the weight of nation's prestige. Prestige मतलब होता है जो गर्व है। जितने भी जो मेंबर होते हैं ना इस मिशन में, वो अपने शोल्डर्स पे, अपने कंधों पे पूरे देश का जो प्राइड है उसको उठाते हैं। They are India strategic corporals, ये इंडिया के स्ट्रेटेजिक कॉर्पोरल्स कहलाते हैं। The term coined by General Charles Krulak of the US Marine Corps denotes that in modern warfare the action of even the enlisted man on the front lines has a strategic effect on the national policy. ये जो टर्म है ना स्ट्रेटेजिक कॉर्पोरल्स, ये किसने दी है? चार्ल्स क्रूलक ने दी है यूएस मेराइन कॉर्प्स के। और ये क्या बताती है? The action of even the enlisted man, enlisted मतलब जो सबसे छोटा आदमी होता है ना आर्मी में, सबसे लो रैंक का, उसका भी जो एक्शन होता है ना उसका इंपैक्ट पड़ता है नेशनल की पॉलिसी पे, ठीक है। And the institutional training should cater for this, और जो इंस्टीट्यूशनल जो ट्रेनिंग देता है ना उसे इसको कैटर फॉर दी, मतलब इस चीज़ के लिए उसको तैयार करना चाहिए। कैटर का मतलब होता है रन करना, तैयार करना। When it comes to failure, the bungled hostage rescue attempt by the Americans from Iran in 1980 or the picture of Gary Powers in USSR custody when this U-2 was shot down in 1960 are reminder of loss of face for the US. अभी हम लोग कुछ जो फेलियर हुए थे ऑपरेशन के, मतलब रेस्क्यू करने के, उनकी बात करेंगे। जैसे अमेरिका ने जो ईरान में ऑपरेशन किया था 1980 में, और या फिर जो गैरी पावर्स इन यूएसएसआर जो रशिया कस्टडी में जो ऑपरेशन हुआ था, ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं, कुछ हमें याद दिलाते हैं loss of face for the US, मतलब ज-, जो जिसमें यूएस जो है वो फेल हो गया था। ये कुछ ऐसे ऑपरेशंस हैं, रेस्क्यू ऑपरेशंस हैं। इन टर्म्स ऑफ सक्सेस, अगर हम लोग सक्सेस की बात करें, but brought laurels for the US, मतलब जो लॉरल्स का, लॉरल्स का मतलब अगर आपको लिखना है तो आप लोग लिख सकते हो। लॉरल्स का मतलब होता है जो ऑनर या फिर प्रेज की बात है, मतलब प्रशंसा की बात है यूएस के लिए, जो जहाँ पे उनको सक्सेस मिली है वो है was the elimination of Osama bin Laden in a special forces raid. जब उन्होंने ओबामा जो हमारा, सॉरी ओबामा, सॉरी ओबामा नहीं, जो ओसामा बिन लादेन है, जब उनको स्पेशल फोर्सेस के द्वारा उनको रेड किया गया था, उनको एलिमिनेट किया गया था, तो ये एक सक्सेस है किसके लिए?
यूएस के लिए। There is thus a non-military intangible element in every such operation that a young officer or a corporal far removed from his base has to accomplish. तो कुछ नॉन मिलिट्री इंटेंजिबल एलिमेंट भी होते हैं, मतलब नॉन इंटेंजिबल का मतलब हो गया जो मिलिट्री को छोड़ के जो छोटी-छोटी ऐसी चीज़ें होती हैं जिनकी हमें ज़रूरत पड़ती है, जैसे जो एक ऑफिसर को जिसकी ज़रूरत होती है जब वो अपने बेस कैंप से बाहर निकलता है और उसको उसे पाना होता है। मतलब ये जो छोटी-छोटी नॉन मिलिट्री चीज़ें हैं ना, इनकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। It is only right that this ethos and training in the I F special operations crew could not be diluted by the lure of sending the versatile C-130 for the routine task and VIP carriage, carriage. तो मतलब ये जो राइट एथोस हैं, मतलब सही तरीका है काम करने का, या फिर जो सही ट्रेनिंग है ना आई एफ स्पेशल पर्सन की, ये डिल्यूट नहीं होनी चाहिए, मतलब इसको हमें बंद नहीं करना चाहिए। ये जो ट्रेनिंग है इसे हमें कंटिन्यू करना चाहिए, इसे हमें डिल्यूट नहीं करना चाहिए। By the lure of sending versatile C one thirty, मतलब हमने ये नहीं बोलना चाहिए कि मतलब ल्योर का मतलब क्या होता है, ल्योर का मतलब होता है मतलब, अ, लालच करना। जैसे हम लोग वन थर्टी जो हमारा ये जो सी वन थर्टी है इसको बेच के मतलब हम लोग ये नहीं बोल सकते रूटीन काम के लिए हम लोग जो है ना इन बड़े-बड़े जो जहाज़ हैं उनको नहीं बेच सकते, या फिर बी आई पी कैरेज के लिए इन जहाज़ों को बेच के हम लोग जो उनकी ट्रेनिंग है ना उसको डिल्यूट नहीं कर सकते, उसको कम नहीं कर सकते। ठीक है, हमें जो उनकी ट्रेनिंग है उसको कंटिन्यू करना चाहिए। ल्योर का मतलब होता है लालच करना, या फिर मतलब छोटे-छोटे मिशन के लिए बड़े-बड़े, जैसे हम लोग वन थर्टी जे को भेज रहे हैं तो इनको हमें नहीं भेजना चाहिए, उनकी जो ट्रेनिंग है उसे और भी स्ट्रॉन्ग करना चाहिए। The I F one thirty J special ops squadrons call themselves wheeled vipers and raiding raptors. उनको क्या बोला जाता है, ये जो स्पेशल, अ, इनके स्क्वाड्रन है इनको बोला जाता है wheeled viper and raiding raptor. It is incumbent on the leadership to ensure that their sting stays potent. Incumbent का मतलब होता है डिपेंड होना, तो ये लीडरशिप पे, हमारी जो लीडरशिप है, हमारी गवर्नमेंट है, उसके ऊपर डिपेंड करता है कि वो इंश्योर करे कि उनके जो स्टिंग है ना वो पोटेंट रहे। मतलब पोटेंट का मतलब होता है स्ट्रांग रहे। स्टिंग का मतलब क्या होता है, जैसे कोई डंग मारता है ना उसको बोलते हैं स्टिंग, तो वो क्या है, पोटेंट रहे, मतलब स्ट्रांग रहे। तो ये था आज का the hindu editorial आर्टिकल, एकदम सिंपल लैंग्वेज में मैंने आपको समझा दिया है। टेलीग्राम में आपको PDF मिल जाएगा, उसको जाके आप लोग सब्सक्राइब कर लो, एक दो बार इसको खुद से रीड करो। अगर वीडियो अच्छा लगा यार तुरंत तुरंत लाइक कर देना जिसने पूरा वीडियो देखा है, और कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना कैसा लगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकॉन को दबा देना ताकि जब भी मेरा नेक्स्ट वीडियो आएगा आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो, कमेंट करो। जय हिंद।
ਸਾਡੇ ਦਿਲ ਤੋਂ।